नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम bhagyam में। और bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड और Tarot Card के थ्रू जान पाते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है, आज के दिन किस तरह के हर्डल्स हैं, किस तरह की परेशानियां हमारी ज़िंदगी में आ सकती हैं और हम कैसे इजी रेमेडीज़ के साथ इसे ओवरकम कर सकते हैं, और वो भी सिर्फ मोस्ट ऑफ the time अपने थॉट प्रोसेस के अंदर चेंज लाकर या फिर केवल हमारे बिहेवियर को या कम्युनिकेशन को बेटर बनाकर। तो आइए दोस्तों, आप तो सभी जानते हैं कि हम इन सभी चीज़ों को जानने के लिए एक से लेकर नौ मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। तो कौन सी होगी आपकी रीडिंग या कौन सा है आपका मूलांक, एक एग्जाम्पल देती हूँ। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 14 यानी कि 14, तो एक और चार को जोड़ेंगे, जोड़ आता है नंबर पाँच, तो वही होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 11 मई 2024। आज की तारीख नंबर 11 अपने आप में बहुत पावरफुल अंक है, क्योंकि सन का जो अंक है वन और वन ये दो बार आ रहा है, लेकिन जब इसे हम जोड़ते हैं तो आता है नंबर दो जो कि मून का अंक है। तो सन और मून दोनों एनर्जीज आज की बहुत हाई रहने वाली है। तो क्या इंपैक्ट होगा इस एक से लेकर नौ मूलांक तक के जातकों पर, आज हम जानेंगे। लेकिन चूंकि हमने सन और मून एनर्जी की बात की जो कि सबसे पावरफुल प्लैनेट्स हैं इस प्लैनेटरी सिस्टम के, तो कहीं ना कहीं जब इनकी बात आती है तो बात आती है कुछ ऐसी मैजिशियंस, ऐसी पावरफुल एनर्जी की जो कि कहीं ना कहीं हम सभी के भीतर है, लेकिन हमें शायद उसका सदुपयोग करना नहीं आता है। यूं कहें कि हर किसी के अंदर ये पावर मौजूद है, लेकिन हर कोई व्यक्ति इसका उपयोग नहीं जानता या इसके विषय में जानता ही नहीं है। तो आज मैं आपको अपनी एक ऐसी आपकी पावर के बारे में बात करने जा रही हूँ जिसे कहा जाता है पूर्वाभास। कभी ऐसा हुआ हो आपके साथ कि आपने कहीं बैठे हो, कोई बातचीत कर रहे हो या कोई सीन आपके सामने, आपको लगे अरे ये सीन तो मैं पहले देख चुकी हूँ, ऐसा कितनों के साथ हुआ है? अरे ये बात तो मुझे पता था होने वाली है, क्योंकि ऐसा लग रहा था कि ये चीज़ पहले मैं सुन चुकी हूँ या देख चुकी हूँ। तो ये जो सिनेरियो होता है, जो पूरा सिस्टम होता है, इसे कहा जाता है, ये जो तरीका है इसे कहा जाता है पूर्वाभास। अभी पूर्वाभास होना यानी कि किसी भी होने वाली घटना के बारे में पहले से जानकारी दे देना। बहुत सारे जो भविष्यवक्ता हैं या जो किसी भी तरह से जो है भविष्यवाणी करते हैं, तो कहीं ना कहीं उन्हें पहले इन सब चीज़ों का पूर्वाभास हो जाता है। तो इसके पीछे का एक तो मैं आपको विज्ञान बताने वाली हूँ और साथ ही साथ बताने वाली हूँ कि इस तरह की जो पावर्स होती हैं व्यक्ति के अंदर कैसे जागृत होती हैं। एक एपिसोड में कंप्लीट कर पाना बड़ा ही मुश्किल है, तो मैं उम्मीद करूंगी कि कल का एपिसोड भी ज़रूर देखिएगा अगर आपको इसके बारे में सारी जानकारी चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो ये पावर है, ठीक है, पूर्वाभास की पावर होती है, ये एक्चुअली में आपने देखा होगा कि आप बहुत सारे सीन्स आपके सामने रिपीटेशन होते हैं, आपको लगता है ये देखा हुआ लग रहा है, तो उसके पीछे का रीज़न क्या है कि जब आप सोते हैं या आप किसी भी तरह से मेडिटेटिव स्टेट में होते हैं, ठीक है, तो जब आप उस स्टेट में होते हैं तो ऐसा माना जाता है कि हमारी जो बॉडी होती है, हमारी जो एनर्जी होती है, क्योंकि स्वाभाविक सी बात है हम मात्र शरीर नहीं हैं, हम वास्तविकता में एक आत्मा है और इस शरीर के अंदर हैं, ठीक है। तो शरीर जो है वो कहीं ना कहीं हमारी ऊर्जा के भीतर का एक पार्ट है। फॉर एग्जाम्पल कि body is like a car, okay, और हमारी जो सोल है it's like a driver. तो जब भी हम सोते हैं उस वक्त हम हमारी जो सोल होती है वो कई अदर डायमेंशंस की यात्रा करती है। तो और इस डायमेंशन में, क्योंकि एक बात हमेशा ध्यान रखना, यहाँ कर्म का सिद्धांत काम कर रहा है, जो मैं हमारे कल के एपिसोड में बताऊंगी कि कैसे, ठीक है। तो जब भी वो ड्राइव करती है अदर डायमेंशंस में, तो जो घटनाक्रम होने वाले होते हैं वो पहले ही दिखना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। अदर डायमेंशंस में हो सकता है वो चीज़ें घटित हो रही हों या हो रहा हो, because आपने सुना होगा कहा जाता है ह्यूमंस के लिए कि ह्यूमंस हमेशा मल्टी डायमेंशनल बींग्स होते हैं, उसके पीछे का कारण यही है, ठीक है। तो जब आप पहले ही स्वप्न के माध्यम से या डीप मेडिटेटिव स्टेट में ऐसी कोई चीज़ आप देख लेते हैं, तो जब आपके साथ प्रैक्टिकली वो चीज़ घटित होती है तो आपको क्या लगता है, अरे ऐसा लग रहा है कि मैं इस चीज़ को पहले देख चुकी हूँ। एनीवेज, इसके पीछे के और हम डीपली बात करेंगे जो कर्म का सिद्धांत है कल के एपिसोड में। आइए जानते हैं मूलांक एक के लिए हमें आज डिवाइन क्या गाइड कर रहे हैं आज 11 मई 2024 के लिए। और मूलांक एक के लिए हमें गाइड किया जा रहा है, हमें बताया जा रहा है the chariot का कार्ड है। समय आपका बदल रहा है, पॉजिटिविटी की तरफ जा रहा है। कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में आज एक बहुत बड़ा परिवर्तन आता दिखाई दे रहा है। अब ये जो परिवर्तन है, हो सकता है आपका जो काम करने का तरीका है वो बदल जाए, या आपकी टीम चेंज हो जाए, या आपके थॉट प्रोसेस चेंज हो जाए। किसी भी प्रकार का बदलाव आज होता दिखाई दे रहा है। हो सकता है कि आप जॉब को चेंज करने का प्रयास करें, कुछ नया आप अपनी लाइफ में जो है वो कोशिश कर सकते हैं जॉब के साथ साथ किसी प्रकार के बिजनेस की। तो किसी भी तरह का एक पॉजिटिव चेंज आज आपकी ज़िंदगी में आ रहा है। करना क्या है, सिर्फ खुले दिल से इसे एक्सेप्ट करना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें डिवाइन आज क्या गाइड कर रहे हैं 11 मई 2024 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमें गाइड किया जा रहा है टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है लकी नंबर जो है आपका वो है नंबर एक, और आज का जो दिन है वो बहुत महत्वपूर्ण है आपके परिवार के लिए। आज के दिन आप संपूर्णता महसूस करेंगे अपने करियर को लेकर भी और अपनी फैमिली को लेकर भी। बहुत ब्लेस्ड फील करेंगे, बहुत डिवाइन फील करेंगे, खुश रहेंगे, सेटिस्फाई फील करेंगे। आपको लगेगा कि हाँ, परमात्मा की कृपा से और आपकी मेहनत से जो चीज़ें आप करना चाह रहे थे वैसी बेहतरी की ओर बढ़ रही है। किसी प्रकार का एक गुड न्यूज़ मिल सकती है, वो गुड न्यूज़ जो है आपके काम से रिलेटेड भी हो सकती है, आपके परिवार से रिलेटेड भी हो सकती है। कुल मिला के आपका जो आज का जो समय है वो ज़्यादातर अपने परिवार के साथ बीतने वाला है। हो सकता है परिवार के साथ आप किसी ट्रिप पर निकल जाए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें डिवाइन आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 11 मई 2024 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमको कहा जा रहा है टू ऑफ वेंड्स का कार्ड है। कहा जा रहा है किसी एक चीज का चुनाव आपको आज करना पड़ेगा। काफी ज्यादा उधेड़बुन आज लगी रह सकती है, जहन में बहुत कुछ चलेगा, दिमाग में बहुत कुछ चलेगा, लेकिन अंतोगत्वा एक डिसीजन आप आज लेने वाले हैं। और ये जो डिसीजन होगा ना, ये साधारण नहीं लेंगे आप। जो चीज़ें ऑलरेडी आपके पास मौजूद है, जो चीज़ पहले से ही आपकी है, आप उसे चुनने के बजाय कुछ ऐसा चूज करेंगे जिसको पाने के लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, एक्स्ट्रा एफर्ट्स देने पड़ेंगे। यहाँ बात रिलेशनशिप की भी आ सकती है और साथ ही साथ अपने करियर की भी। तो कुल मिला के आज का जो दिन है एक सही डिसीजन लेने का है और साथ ही साथ चैलेंजेस को स्वीकार करने का है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें डिवाइन आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 11 मई 2024 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमको कहा जा रहा है एस ऑफ वेंट्स का कार्ड है। आज के दिन आपका थर्ड आई, आपकी अंतर्दृष्टि बहुत पावरफुल रहने वाली है। आज के दिन अगर कोई व्यक्ति आपसे चीट कर रहा होगा, आपको झूठ मूठ अपनी बातों में फंसा रहा होगा, किसी तरह से कौन कर रहा होगा, आपको आभास हो जाएगा। और अगर आपको आभास होता है तो यकीन मानिए कि अपनी इस इंट्यूशन पर आपको विश्वास करना है, किसी की चापलूसी पर नहीं। साथ ही साथ ये भी आ रहा है कि आज के दिन आप बहुत डिफरेंट फील करेंगे अपने आप को लेकर भी, क्योंकि छोटी-छोटी भौतिक चीज़ें आपको प्रभावित नहीं कर पाएंगी। आपका जो टारगेट होगा ना, कहते हैं ना अपना लक्ष्य बनाना, तो उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए भी आप भौतिकता से थोड़ा सा अपने आप को विमुख रखते हुए ही आप थॉट प्रोसेस लेंगे। और ये बहुत अच्छा भी है नो डाउट, क्योंकि ये आपके लाइफ पर्पस को शो करता है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पाँच के लिए हमें डिवाइन आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 11 मई 2024 के लिए। और मूलांक पाँच के लिए हमसे कहा जा रहा है, फाइव ऑफ पेंटेकल्स का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि थोड़ा सा आज आप परेशान रह सकते हैं, लेकिन वो जो परेशानी है ना उसका सोल्यूशन भी आप ही के पास है। हो क्या रहा है कि सिचुएशंस आप हमें, आप अपने आप को ना प्रॉब्लम में खड़ा होकर देख रहे हैं, जबकि आपको सोल्यूशन पे खड़ा होना चाहिए। यानी कि थर्ड कहा जाता है ना कि जब आपको किसी भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन चाहिए तो अपने आप को न्यूट्रल स्टेट में ले आइए। जब आप न्यूट्रल होते हैं या आप थर्ड पार्टी खड़े होते हैं तो आप एक्चुअली में समझ पाते हैं कि what is the actual situation और इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है, आपको मार्ग क्या मिल सकता है। तो डिवाइन आज आपको क्या गाइड कर रहे हैं कि बहुत ज़्यादा ड्रामे में फंसने की ज़रूरत नहीं है। ड्रामे से यहाँ पर अर्थ है रोना धोना, टेंशन लेना, ज़रूरत नहीं है इन चीज़ों की, बल्कि आपकी जो इशू है, जो भी कोई सीमिंग इशू नज़र आ रहा है, उसका सोल्यूशन भी खुद आपके पास है और आप उसको निकाल लेंगे अगर आपने समझदारी से काम किया तो। क्या करना है, अपने आप को न्यूट्रल स्टेट में रखें और तब किसी सिचुएशन का हल ढूंढें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छः के लिए हमें आज डिवाइन क्या गाइड कर रहे हैं आज 11 मई 2024 के लिए। और मूलांक छः के लिए हमको कहा जा रहा है, एट ऑफ कप्स का कार्ड है, कहा जा रहा है कि आप अपने पास्ट को छोड़कर पॉजिटिविटी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, आप अपनी ज़िंदगी में ग्रोथ की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। और एक बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि आपने इमोशंस से बेहतर अपने अपनी ज़िंदगी को चुना है, आपने ड्रामे से ऊपर उठकर अपनी लाइफ के उन चीज़ों को चुना है जो वास्तव में आपकी ज़िंदगी के लिए, आपके परिवार के लिए ज़रूरी हैं। और ये जो एनर्जी है ये बहुत ही पॉजिटिव है जिसकी तरफ आप जा रहे हैं। तो अगर मैं यूँ कहूँ कि आप बिल्कुल सही दिशा में हैं, you are on the right path, किसी प्रकार की टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है।
आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें डिवाइन आज क्या गाइड कर रहे हैं 11 मई 2024 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमको गाइड किया जा रहा है द एम्प्रेस का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है आज का जो दिन है बहुत लव और कंपैशन में जीने का है। आज का जो दिन है वो लव फील करने का है। आपको स्पेशली कहा जा रहा है कि आज एक तो मदर एनर्जी के साथ आप बहुत अच्छा कनेक्शन महसूस करने वाले हैं, तो आपकी माता जी के आशीर्वाद से आप बहुत कुछ प्राप्त कर पाएंगे। साथ ही साथ आपको ये कहा जा रहा है किसी भी महत्वपूर्ण कार्य के लिए जाएं तो अपने बड़ों का आशीर्वाद लेके निकलें, विशेष तौर पर आपकी माता जी का आशीर्वाद लेके निकलें। अगर आप आध्यात्म से जुड़े हुए हैं तो माँ भगवती के आप आशीर्वाद लेके आप अपने कार्य के लिए निकलें। कुल मिला के आज का जो दिन है वो देवीय कृपा से ही आपका बनने वाला है, आगे बढ़ने वाला है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें डिवाइन आज क्या गाइड कर रहे हैं 11 मई 2024 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमें कहा जा रहा है टेम्परेंस का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज ज़िंदगी में बैलेंस ज़रूरी है, ठीक है। किसी भी चीज़ में आप कोई भी कार्य करें, अगर आप प्रोफेशनली बहुत ज़्यादा अपने काम के बारे में सोचते हैं तो प्रोफेशन के साथ साथ अपने और परिवार के लिए भी सोचें। और अगर केवल परिवार में या अपने किसी रिलेशनशिप में आप अपना सबसे ज़्यादा समय दे रहे हैं तो आपको कहा जा रहा है थोड़े अपने करियर के लिए भी सोचें। कुल मिला के आज ज़िंदगी में बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। संतुलन नहीं होगा तो चीज़ें बिगड़ जाएंगी। तो आपको स्पष्ट कहा जा रहा है जस्ट वर्क ऑन इट, और इसमें आपकी सहायता कर रहे हैं आपके अपने गार्डियन एंजल्स। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 11 मई 2024 के लिए। और मूलांक नौ के लिए हमें गाइड किया जा रहा है नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज का दिन बहुत अच्छा है, आज का दिन धन लाभ होगा, आय के नए स्रोत खुलेंगे, आपका जो माइंड है वो नए कॉन्सेप्ट्स के लिए चलेगा। आपको लगेगा कि आप इस तरह से कार्य करके अपनी लाइफ को बेटर बना सकते हो, अपने कार्य को बेटर बना सकते हो। तो कुल मिला के आपके जो आइडियाज़ हैं, जो थॉट प्रोसेस हैं, ये सारे पॉजिटिव वे में जा रहे हैं। आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी आज एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप सभी हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।